नमस्कार दोस्तों, आपका चैनल RK105 में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज का अपना टॉपिक है मेघावरण के प्रतीक। अभी Mosam प्रतीक ही अपना टॉपिक चल रहा है, तो इसी के अंदर सेकंड है मेघावरण का प्रतीक, क्योंकि पवन के प्रतीक, पवन वेग के प्रतीक हम इससे पहले कर चुके हैं। टॉपिक बहुत ही सरल है दोस्तों, आप बनाने को तो सिर्फ जितना समय समझाने में लगता है उतने ही समय में आप बना लोगे, लेकिन कभी कभार अपने जल्दबाजी में इसका अर्थ नहीं समझ पाते कि ये सिंबल क्यों बनाए गए हैं, कहाँ काम आते हैं ये सिंबल। तो इसीलिए मैंने इस छोटे छोटे टॉपिक के ऊपर भी वीडियो बना दिया है। तो अपने मेघावरण के प्रतीक के अंदर देखिए तीन खंड बनाए हैं मैंने, क्रम संख्या लिख दी इसमें, और यहाँ मेघ प्रतीक लिखे हैं, और यहाँ पर मेघावरण की मात्रा कि कितने प्रतिशत यानी कितने भाग पर हमारे आकाश के कितने भाग पर मेघ मिलते हैं, ठीक है। तो उसी का सिंबल उसके सामने बना हुआ है कि कितना मेघ आवरण है, तो उसी के सामने उसका सिंबल इतना आपको बना देना है उस क्षेत्र के अंदर। तो इसमें सबसे पहले अपने देखते हैं कि फर्स्ट नंबर है, एक मैंने वृत्त बनाया, और आप एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि वृत्त बनाने के लिए किसी भी प्रकार के रिंग का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको ये ध्यान रखना है कि ये आपने जो वृत्त बनाने हैं ये बिल्कुल एक समान आकृति के होने चाहिए और एक ही सीध में होने चाहिए। जल्दबाजी में हम क्या है, कोई वृत्त इस तरफ कोई इस तरफ बना लेते हैं, तो इसका विशेष ध्यान रखें कि ये वृत्त एक ही सीध में होने चाहिए। तो जिसमें सबसे पहले ये देखिए फर्स्ट नंबर, तो एक मैंने वृत्त बनाया, उसके बीच में बिल्कुल कोई किसी प्रकार का कोई भी रेखा नहीं खींचनी है, सिर्फ एक वृत्त बना देना है, इसके सामने लिख देना है मेघ रहित आकाश, यानी कि उस समय में जहाँ पर आकाश बिल्कुल साफ होता है, किसी प्रकार का कोई भी बादल नहीं है वहाँ, तो हम उस क्षेत्र के लिए इस सिंबल का इस्तेमाल करेंगे। फिर देखिए आकाश में देखो एक बटा आठ अनुपात चलेगा लगातार, तो एक बटा आठ, दो बटा आठ, तीन बटा आठ, चार बटा आठ, पाँच बटा आठ, छः बटा आठ, सात बटा आठ और आठ बटा आठ, यानी कि पूर्ण पूर्ण, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आप इसे लगातार देख देख सकते हैं। तो लेकिन फिर भी यहाँ देखिए, अब देखिए इसके लिए बिल्कुल मेघ रहित आकाश है, तो एक बादलनुमा आकृति यानी कि गोल वृत्त बना दिया, और बिल्कुल भी कुछ भी कोई अंदर से ब्लैक नहीं है, बिल्कुल खाली है, ठीक है। तो मेघ रहित आकाश कहलाएगा ये। फिर एक बटा आठ भाग, यानी कि एक बटा आठ भाग है टोटल, अगर इसके आठ भाग कर दिए जाएँ तो उस आकाश के, तो उसमें से एक भाग बादल से आच्छादित है। तो इस प्रकार की कंडीशन के अंदर आप बिल्कुल सीधी रेखा खींचेंगे इस प्रकार, और ये देखिए, और इसे ब्लैक कर दीजिए। तो इस वृत्त का लगभग एक बटा आठ हिस्सा जो है वो हमने ब्लैक कर दिया है, ठीक है। अब आकाश की मात्रा इसमें मेघाच्छादन की मात्रा बढ़ गई है, एक बटा चार आ गया है, यानी कि दो बटा आठ भी लिख सकते हो आप इसे, ठीक है। काटने पर एक बटा चार हो जाता है ये। तो इसके अंदर आप एक बटा चार के अंदर देखेंगे कि इस वृत्त का एक बटा चार भाग जो है वो आप ब्लैक कर देंगे। फिर इसमें देखिए तीन बटा आठ, तो आपने इस प्रकार एक नीचे की तरफ रेखा तो खींच देनी है, लेकिन ब्लैक बस यही हिस्सा करना है। कौन सा? जो एक बटा चार वाला ब्लैक कर देना है। तो तीन बटा आठ बनाने के लिए इसमें एक यहाँ से यहाँ नीचे की तरफ एक रेखा बढ़ा देनी है। अब ये नीचे की तरफ रेखा बढ़ी हुई है, ठीक है, तो आपने इसे भी ब्लैक कर देना है और इसे भी ब्लैक कर देना है। तो आप देखेंगे कि ये हाफ हिस्सा इसका ब्लैक हो चुका है। तो एक बटा दो यानी कि चार बटा आठ काटेंगे तो चार बटा आठ को काटेंगे तो एक बटा दो रह जाएगा। तो ये हाफ हिस्सा इसका ब्लैक होगा। इसी प्रकार देखिए पाँच बटा आठ है, तो आप समझ पा रहे हैं ना, बिल्कुल आसान है इसे बनाना। तो ये हिस्सा तो है बिल्कुल ही वैसा ही, ठीक है, जैसा एक बटा दो था, बस इसमें आपने यहाँ से इस तरफ एक रेखा खींच देनी है, सिर्फ एक रेखा खींचनी है, ब्लैक कोई नहीं करना। तो ये पाँच बटा आठ बन जाएगा। इसके बाद में तीन बटा चार, ठीक है, यानी कि छः बटा आठ भी आप लिख सकते हो, इसे काटोगे तो तीन बटा चार पर ये रुक जाता है। अगर इसे दिखाने के लिए आप पूरा ही इसे इस तरफ का हिस्सा पूरा ही ब्लैक कर दोगे और इसका एक चौथाई हिस्सा आप स्पष्ट साफ छोड़ दोगे, यानी कि तीन बटा चार हिस्से को आप ब्लैक कर दोगे। तो इसके लिए ये सिंबल इस्तेमाल करेंगे। फिर देखिए सात बटा आठ, तो आपने वही कार्य करना है एक बटा आठ वाले जैसा सात बटा आठ है, क्योंकि आठ में से सात भाग जो है वो मेघाच्छादित क्षेत्र है इसका। तो ये बीच का इतना हिस्सा जो है वो आप वाइट छोड़ देंगे और इसके साइड का सारा का सारा हिस्सा आपने ब्लैक कर देना है।
ठीक है, क्योंकि आपने यही एक हिस्सा जो है वहाँ पे पूरा ब्लैक किया था और यहाँ पर ये एक हिस्सा जो है वो आप वाइट छोड़ देंगे, इसे गहरा काला नहीं करेंगे। अब देखिए आकाश पूर्णतः मेघ में, तो आप समझ पा रहे हो आगे क्या करने वाले हैं। तो ये पूरा का पूरा जो वृत्त है ये अपने ब्लैक कर देंगे। और ये सिंबल जो एक्स्ट्रा आपको दिखाई दे रहा है, अस्पष्ट आकाश। जब आकाश में मान लीजिए धूल उड़ रही है या कोई धुआं है, कोहरा वगैरह छाया है, तो हमें आकाश में बादल जो है वो स्पष्ट दिखाई नहीं दे रहे कि कितने प्रतिशत एरिया या उसका हिस्सा जो है वो मेघाच्छादित है, है। तो वो रेशो आप नहीं निकाल पाते, तो अपने इसे एक, ठीक है, रेखा से रेखा काट कर इसे अपने अस्पष्ट आकाश लिख देंगे। तो ये थे अपने मेघावरण के प्रतीक। दोस्तों वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।